नमस्कार जी आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है मेरे आज की रेसिपी बर्फी की है जिसे मैं तिरंगा स्टाइल में बनाने वाली हूँ तो चलिए जल्दे से बनाना शुरू करते हैं बर्फी बनाने के लिए मैंने लिया है एक गिलास दूद एक कटोरी शुगर पाउडर एक कटोरी नारियल पाउडर और ये दो कटोरी मिल्क पाउडर है सबसे पहले हम दूद डालेंगे दूद जब हलका गरम हो जाए तो इसमें हम मिल्क पाउडर एड़ करेंगे इनको अच्छे से मिलाएंगे मैंने अभी कड़ाई चेंज कर ली क्योंकि वो बहुत बड़ी थी और वैसे भी नॉन स्टिकी में अच्छे से बनती है और नीचे से चलती भी नहीं है गैस को हम मेडियम ही रखेंगे और दूद और मिल्क पाउडर को थोड़ी देर पकाएंगे इसे लगबक दो मिनट तक पकने देंगे अब हम इसमें कोकोनट पाउडर डालेंगे इसे लगातार चलाते रहें अब हमारा यह मिक्स चरिए देखिए इखटा होने शुरू हो गया है अब हम इसमें शुगर पाउडर डालेंगे और इसको इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे अब यह हमारी बर्फी बनाने के लिए त्यार है और यह देखिए यह कड़ाई को भी छोड़ने लग गई है अब हम इसे तीन भाग में डिवाइड करेंगे इसमें मैं फूट कलर एट करने वाली हूँ एक बले भाग में हम औरेंज कलर एट करेंगे इसे हम साइड में रख लेंगे दूसरे वाले में हम औरेंज कलर एट करेंगे और तीसरे वाले को ऐसे वाइट ही रहने देंगे अब हम इसे आटे की तरह गुंतेंगे जिससे यह सौफ्ट हो जाएगा अब यह लेंगे लेंगे इसको हम इस तरह से ऐसे सेट करेंगे औरेंज वाला इस तरह से सेट हो गया है अब हम इसमें वाइट वाला सेट करेंगे इसके उपर गरीन वाला और पीनों को हम अच्छे से सेट कर लेंगे और इसे थोड़ी देर के लिए हम ठंडा होने देंगे दो घंटे के बाद यह पेसिस काटने के लिए त्यार है इस तरह से हमारी तिरंगा वर्फी बनके त्यार है मेरी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत थन्यवाद अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक, शियर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा थेंक्यू, जै हिंद, जै भारत